नमस्कार प्यारे साथियों, मैं आपका साथी मनदीप कुमार एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है MD T PUBLICATION। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करेंगे हमारे INDIANARMY के जवानों के लिए, जिन INDIANARMY के जवानों ने या कहिए भावी INDIANARMY के जवानों ने फिजिकल या फिर कहिए जो रनिंग या रेस जो क्वालिफाई किया हुआ है, उनका मेडिकल भी हो गया हुआ है, वो सभी साथी काफ़ी समय से जो है लिखित परीक्षा की बाट जो रहे हैं या फिर इंतज़ार कर रहे हैं और कोरोना की वजह से लगातार ये चीज़ें जो आगे बढ़ती जा रही है। अब फाइनली जो है एक बार फिर से ये अपडेट आ रही है कि भी सेना भर्ती के लिए जो लिखित परीक्षा है वो 1 नवंबर को होगी। तो पूरी खबर क्या इस वीडियो में डिटेल से बात करेंगे। अगर आप भी इंटरेस्टेड हैं तो वीडियो को पूरा देखिए और साथ ही जो भाई पहली बार चैनल पर आए हैं या फिर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो सेना भर्ती के लिए लिखित परीक्षा 1 नवंबर को, सेना भर्ती के लिए लिखित परीक्षा 1 नवंबर 2020 को होगी। सेना भर्ती कार्यालय के भर्ती निदेशक कर्नल रतनदीप खान ने बताया कि फरवरी में रोहतक, झज्जर, सोनीपत और पानीपत जिले के युवाओं के लिए भर्ती रैली आयोजित की गई थी। उसकी लिखित परीक्षा को स्वास्थ्य संबंधी कारणों से दोबारा निर्धारित किया गया है। उन्होंने बताया कि चिकित्सा परीक्षण में फिट रहने वाले उम्मीदवारों को एडमिट कार्ड जारी कर दिए किए गए थे। अब उन्हें नए एडमिट कार्ड लेने होंगे क्योंकि पुरानी जो हमारी परीक्षा थी वो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक कोरोना वायरस की वजह से पोस्टपोन हो गई थी। अब उनको दोबारा से या फिर कि ये फ्रेश एडमिट कार्ड जारी होंगे जिनको, जिनका मेडिकल क्वालिफाई हो गया था, रिटन एग्जाम के लिए नए एडमिट कार्ड आएंगे। यह सूचना उम्मीदवार को ईमेल आईडी पर भी भेजी जा रही है। उम्मीदवार को निर्धारित कार्यक्रम के अनुसार पुराने एडमिट कार्ड जमा करवाकर नए एडमिट कार्ड लेने होंगे। तो देखिए, आप सभी को मेल आईडी पर पूरा शेड्यूल भेज दिया जा रहा है। कुछ के पास आ गया, कुछ के पास नहीं आया तो बहुत जल्द आ जाएगा। तो आपको अपने पुराने एडमिट कार्ड जमा कराकर नए एडमिट कार्ड लेने होंगे। आर एम डी सी एक हज़ार से तेरह सौ चालीस तक सत्रह अक्टूबर को, तेरह सौ इकतालीस से सोलह सौ अस्सी तक अठारह अक्टूबर को, सोलह सौ इक्यासी से दो हज़ार बीस तक उन्नीस अक्टूबर को, दो हज़ार इक्कीस से तेईस सौ साठ तक बीस अक्टूबर को, तेईस सौ इकसठ से सत्ताईस सौ तक इक्कीस अक्टूबर को, सत्ताईस सौ एक से तीन हज़ार चालीस तक बाईस अक्टूबर को, तीन हज़ार इकतालीस से तैंतीस सौ अस्सी तक तेईस अक्टूबर को, तैंतीस सौ इक्यासी से लेकर सैंतीस सौ छियासठ तक चौबीस अक्टूबर को सेना भर्ती कार्यालय से लिए जा सकेंगे। उसके बाद जो है आपको आपकी एडमिट कार्ड पे ही डेट भी जो है एग्जाम की फिक्स मिल जाएगी। बाकी एक नवंबर से परीक्षा शुरू हो रही है। ज़रूरी और अहम खबर थी सभी आर्मी के भावी जो हमारे, अ, आर्मी के जवान हैं उन सभी के लिए। आज की इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। धन्यवाद।